हेलो स्टुडेंट्स अपना गुर्कुल यूटुब चेनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदर राजावत और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारे नावुदे बेच के चेप्टर नमबर वन का लेक्चर नमबर टू ले जाके आप फर्स्ट लेक्चर को देखिए उसके बाद में आप लेक्चर नमबर टू को देखना स्टार्ट कीजिए इसके साथ ही अगर अब भी तक आप लोगों ने चेरल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चेरल को सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन को प्रेस कर द वेसे तो आप लोगों ने 6th और 7th class में भी fractions पढ़ा होगा, यहां हम जादा नहीं पढ़ेंगे, कि उन fractions का एक simple definition देखेंगे, और एक दो examples से उसको समझने की कोशिस करेंगे, उसके बाद में हमारा जो topic होगा, introduction to rational numbers, यानि हम rational numbers को पढ़ेंगे, कि rational number होते क्या है, कौन-कौन rational numbers, तो इन topics को हम इस video lecture में cover करेंगे, तो चलिए, शुरू करते है, तो हमारा सबसे पहला topic है, वो है fractions क्या होते है, तो देखो, fraction का simple meaning क्या होते है, मैं आप लोगों को यहां एक example से समझाता हूँ, जैसे यह हमारे पास एक पूरा paper है, hole है, hole यानि, पूरा complete है, इस में से हम इरिया का एक छोटा सा part हमने ले लिया, यह paper हो सकता है, कुछ और भी를 हो सकती है, तो यह पास क्या कहलाब है, तो fraction का simpleree का मतलभ होता है, किसी complete चीज का एक छोटा सा part, वो क्या कहला था fraction, तो मैना लिए दिया है, fraction का मतलभ होता है part of hole, hole का मतलभ buscando profit, पूरा तो पूरी पल मतलब यह होता है, fractions को क्या किया जाता है, a by b type से represent किया जाता है, यहाँ a को numerator पढ़ा जाता है, और b को denominator पढ़ा जाता है, इसको पढ़ेंगे कैसे a by b या a upon b, यहाँ बहुत important चीज है, यह दोनों conditions बहुत important है, वो ध्यान से देखना, कि यहाँ a और b क्या है, यहाँ a और भी है positive integers, last lecture में हमने पढ़ा है, positive integers को क्या करते है, i plus या z plus से represent किया जाता है, तो यह positive numbers होने चाहिए, ठीक है, 1, 2, 3, 4, 5, इन में से कोई number होना चाहिए, साथ में जो denominator है, यह कभी भी 0 नहीं होना चाहिए, आगे किसी lecture में आप लोगों को बताऊंगा, हम लोग 0 से denominator, तब कि 0 से divide क्यों नहीं करते हैं, डिनोमिनेटर में कभी भी 0 क्यों नहीं रखते हैं, एक्चल में जब हम 0 डिनोमिनेटर में रखते हैं, तो इसका जो answer आता है, वो no defined हो जाता है, infinite हो जाता है, तो हम बोलेंगे कि इसलिए हमने condition सुरू में फिक्स कर दिये, कि होना चाहिए, positive integer होना चाहिए, तो हम क्या बोलेंगे, कि वो जो number बनेगा, A by B type का, वो क्या क्यलाएगा, एक fraction होगा, एक चीज़ और में बताईए, कि A और B दोनों positive है, तो जो fractions होंगे, वो हमेसा क्या होंगे, positive होंगे, इसका मतलब fraction कभी की value कभी भी negative में नहीं होगी, जैसे कभी नहीं बोल सकते कि ये टुकडा minus 1 by 2 टुकडा है, तो इसका कोई sense नहीं है, तो एक चीज़ ध्यान अखना, fractions हमेसा positive होते हैं, इसके साथ ही देखो, example यहां लिखना किया है, जैसे 5 by 2, 1 by 3, 7 by 11, तो इन तीनों के अंदर देखो, A by B, A by B, A by B type का है, A और B, दोन denominator किसी का भी 0 नहीं है, तो यह तीनों किसके example है, fractions के example है, I hope आप लोगों को fraction का मतलब समझ में आ गया होगा, अब यहां पर तीन major type के fractions हैं, जिनको हम use करते हैं, वो भी हम एक बार देख लेते हैं, तो सबसे पहला है proper fraction, अब proper fraction किसको बोलते हैं, तो proper fraction का मतलब होता है, कि अगर किसी fraction का numerator, N मतलब numerator, छोटा हो, और denominator क्या हो, बढ़ा हो, तो ऐसा fraction क्या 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 आता है, proper fraction क्या होता है, तो जैसे 2 by 3, तो यहां पे देखो 2 क्या है, छोटा है, sorry, 2 by 5, तो 2 क्या है, छोटा है, 5 बढ़ा है, तो यह क्या है, proper fraction, improper fraction क्या होता है, तो improper fraction में क्या होता ह numerator बड़ा हो जाता है और denominator छोटा हो जाता है तो यहां किया देखो 5 by 3 तो यहां आप लोगों को दिख रहा होगा numerator 5 क्या है 3 से बड़ा है तो यह किसका example है improper fraction का और improper fraction को यह तरीके से ओर लिखा जाता है जिसको क्या बोला जाता है mixed fraction mixed fraction में क्या होगा जैसे इसी को क्या करेंगे हम 3 से डिवाइड करें तो कितना one time divide होगा 3 होगा minus 2 करना पड़ेगा अब इसी को हम क्या करेंगे जो एक्चोर में 5 by 3 था इसको हमने सोल करके अब इसको कैसे लिखा जा सकता one and two by three यहनि जो रिमेंडर आयेगा उसको तो यहां लिखेंगे हम लोग जो भी हमारा क्योसेंट आयेगा यहनि जो रिजल्ट आया था उसको यहां लिखेंगे और जिससे डिवाइड किया था वो डिवाइजर कहां लिखा जाएगा यहां लिखा जाएगा तो यह हमने इंप्रोपर फ्रेक्शन को किस में कनवर्ट कर लिया मिक्स फ्रेक्शन में कनवर्ट कर लिया तो मिक्स फ्रेक्शन में दो चीजे होती है जैसे कि यह है फाइफ एंड टू बाई थ्री तो यह फाइफ वाला पार्ट तो होल नंबर वाला पार्ट कहलाता है और टू बाई जाका है that ? अज़ा हमारático क्रोपर फ्रेक्षरंड is गल्तितों इंप्रोपर लिख दिया थाँ, यह क्या होगा ? नहीं सुखेड लूंग 2x3, इंचे शिला लुक्तION mìसर लूंग को प्रप punish लदा को दिया हो। यह क्या है क्या मिक्स true my Church सकते हो पूरा प्रिक्षन अगर आप लोगों को देखना यह यह हमारा नाम पैसे आप मिक्स फ्रेक्शन इंप्रोपर को मिक्स में कैसे कनवर्ट किया जाता है यह आप लोगों को पता होना चाहिए बस अब हमारा जो में जो चेप्टर का नाम है रैस्नल लंबर्स वो टोपिक स्टार्ट करते हैं अभी लास्ट लेक्शर में और अभी तक जो हमने पड़ा है उसमें केवल हमने बेसिक्स को सीख आ है अगर आप लोगों के basics clear हो गए होंगे तो आप लोग rational numbers को आसानी से समझ सकते हो तो देखो rational numbers क्या होते है similarly जैसे fractions को A by B type से लिखा जाता है तो जो rational numbers होते हैं इनको भी क्या किया जाता है इसी तरीके से लिखा जाता है आप लोग क्या कर सकते हो यहां पर इसको A by B भी बोल सकते हो बस conditions बदल जाए की conditions क्या है यहां इसको read कैसे किया जाता है की एक तो P by Q या P upon Q साथ में यहां पर P and Q क्या होने चाहिए integers अब देखो इन दोनों में क्या difference है वो समझ लो यहाँ A और B क्या होने चाहिए थे positive integers और यहाँ P और Q क्या होने चाहिए Integers, Integers का मतलब है कि यह positive भी हो सकते हैं और यह negative भी हो सकते हैं मैं positive को short में plus V E लिखता हूं, positive का last का V E और plus लगा दिया यानि positive और negative यानि minus V यानि negative तो यह जो है मतलब की P और Q इसकी value positive भी हो सकती है और negative भी हो सकती है तो जब rational numbers की में P और Q है इसकी value positive negative कुछ भी हो सकती है तो हम बोल सकते है जो rational numbers है वो positive भी हो सकते है और negative भी हो सकते है यानि यह क्या हो सकते है positive भी हो सकते है और negative भी हो सकते है आगे और अच्छे से explain करूंगा positive कब होगा negative कब होगा note के through तो आए वह आप लोगों को rational number का simple मतलब समझ में आ गया होगा अब कुछ examples देखते हैं कि यह rational number है या नहीं है तो आप लोगों को कुछ भी नहीं देखना किवल यह देखना है कि अगर वो P by Q की form में है तो वो क्या होगा rational number होगा otherwise rational number नहीं होगा तो देखो 5 by 2 P by Q की form में दिख रहा होगा minus 2 by 3 यह भी P by Q की form में है 1 upon minus 4 यह भी क्या है P by Q की form में है अब यहां मैंने कुछ examples और लिखे हैं तो क्या यह भी P by Q की form में हैं तो इसको देखते हैं समझने की courses करते हैं यह कितना है 5 क्या हम 5 के नीचे 1 लगा सकते हैं कोई फरक पड़ेगा क्योंकि नीचे तो 1 हो सकता है ना नीचे 0 नहीं होगा हमारी condition क्या थी कि denominator 0 नहीं होना चाहिए numerator तो 1 कुछ भी हो सकता है तो क्या भी यह P by Q की form में बन गया हां यह P by Q की form में बन गया माइनस 3 अपोन 1 0 के नीचे तो कुछ भी लगा दो जैसे कि मालनो 5 लगा दिया बस 0 नहीं होना चाहिए फिर यह है 1.2 अब 1.2 क्या हो सकता है क्या तो देखो यहां पॉइंट डेसिमल को हटाओगे तो नीचे कितना लग जाएगा 1 डेसिमल के आगे कितना डिजिट है एक डिजिट है तो एक जिरो लग जाएगा अब इसको मैं अच्छे से अभी थोड़ा समझा हूँगा पहले इसको देख लो तो यहां भी क्या हो रहा है 1.523 है तो पॉइंट हटे आगे देख लूँगा इसको करने के बाद में हम पहले एक बार इन तीनो नोट को देख लेते हैं उसके बाद में हमारा अगला टोपिक पड़ेंगे इस टेंडर्ड फॉर्म क्या होती है तो देखो तीनो नोट है बहुत इंपोर्टेंट है यहीं से डाइडेक्ट कर जिश्फेट 1.1 है उसका पहला क्येस्टन हुँ इयए कि हमेज जीरो है गृष्फेता नंबर होता है अब अगर हमारे को समझना है जीरो रह स्नान सखकते है तो हुमारे को क्या करना पड़ेगा कि हमें अगर 0 को प्यकी की फ़ॉम में कनवर्ट कर दिया तो हम बोलेंगे कि यह क्या है, एक रहस्ता नमबर है, अधरवाइज नहीं है, तो देखो, क्या 0 को 0 upon 2 लिख सकते हो, अभी भी आंसर कितना आएगा, 0 ही आएगा, 0 को हम 0 upon 10 भी लिख सकते है, 0 upon 5 भी लिख सकते है, कुछ भी लिखा दा सकते है, वह निूमेरेटर में तो 0 हो गया है तो हम बोलेंगे 0 क्या होता है Nikसे होता है मिन्हार में लिखा Larry ne I håb आप लोगों के बाथ समझ में आ गई होगी तो कोई भी पूछे क्यों क्या था थी हां कि हाग ग्रस्ला रिंपर होता है क्योंकि इसके डिनोमिनेंटर में 0 के लागा कोई भी number रखके हम P by Q की form में convert कर सकते हैं फिर अगला है all rest all integers are also rest the numbers अभी हमने यहां देखा था देखो 5 minus 3 0 यह तीनों की तीनों क्या integers है अब जब integer है तो integer के नीचे क्या कर सकते हो सब के नीचे 1 लगा दो कोई फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि 1 से divide करने पर वही result आता है तो सभी integers के नीचे 1 लगा के उनको P by Q की form में क्या किया जा सकता है convert किया जा सकता है तो हम बोल सकते हैं जितने भी integers होते हैं वो सारे के सारे rational numbers होते हैं लेकिन इसका उल्टा साही नहीं होगा इसका reverse करोगे तो जैसे सारे rational number integers होते हैं क्या नहीं होगे जैसे कि 1 by 2 क्या है rational number तो है लेकिन integer नहीं है तो इसका उल्टा true नहीं होगा तो I hope आप लोगों को यह बात भी समझ में आ गई होगी अब ध्यान से देखना जब मैं integer बोल रहा हो ना तो natural number and whole number already इसके अंदर include हो चुके है क्योंकि इंटिजर में क्या होता है 1 2 3 4 5 यह भी आता है 0 1 2 3 4 5 यह भी सामिल होता है तो whole numbers नेचर number अलग से बोलने की जरुवत नहीं है हमने integer बोल दिया इसका मतलब हमारे whole number नेचर number already इसमें include हो गए इसके साथ यह जो तीसरा point है यह बहुत से explain करके ठीक है इसको हम next slide पर अच्छे से देखेंगे ठीक है तो यह हमारा इससे link topic था तो हम इस example को भी देखेंगे यह P by Q की form में कैसे convert होगा इसको क्या होगा थोड़ा सा space चाहिए होगा अच्छे से समझाने के लिए अभी यहां पर मेरे पहले उसको समझते फिर एक्जांपल देखते हैं कि रेस्नल नंबर आर इन स्टेंडर फॉर्म क्यों भी रेस्नल नंबर से डिवाइड नहीं होने चाहिए अभी एक एक्जांपल से समझेंगे और अच्छे से दूसरी चीज क्या है इसमें कि डिनोमिनेटर इजे पोजिटिव इंटीजर मैं दो एक्जांपल समझाता हूँ जैसे कि यहां पर लिखा मैंने 5 अपोन माइनस 10 अब यहां देखो यह भी 5 से डिवीजीबल है यह भी 5 से डिवीजीबल है दोनों अगर 5 से डिवीजीबल हो रहे हैं तो हम बोलेंगे कि 5 इन दोनों का एक कोमन फेक्टर है इसका मतलब समझ में आगे हैं इसके साथ इसका डिनोमिनेटर कितना है माइनस का है तो हम कि वो किस form में convert हो का indigen तो हम क्या कर सकते हैं इसको थोड़ा सा simplify करके इस 5 को divide कर सकते हैं 5 से इस 10 को भी divide कर सकते हैं 5 से और यह minus अभी चलाते हैं इस minus को भी कुछ करेंगे देखो अभी 1 उपर आ जाएगा नीचे 2 आ जाएगा यह minus का 2 है लेकिन अभी भी यह standard form में convert नहीं हुआ है तो standard form में convert करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें इस पूरे को minus के 1 से multiply करना पड़ेगा इससे होगा क्या देखो minus 1 से multiply करने भी कोई फरक नी पड़ेगा क्योंकि minus 1 से minus 1 वैसे भी divide हो जाएगा लेकिन उपर क्या बन गया 1 को minus 1 से multiply करेंगे तो minus 1 अब यह minus के 2 को minus 1 से करना है तो 2 को 1 से करेंगे तो कितना हैगा 2 और minus और minus multiply होके क्या हो जाता प्लस तो अब यह वाला जो example यह वाला जो rational number हमारा बना है इसको देखो कि यह जो condition इसने बोली है सेटिस्वाइ कर रहे है क्या 1 और 2 में कोई common factor है कोई भी 1 के अलावा कोई common factor नहीं है दूसरी चीज है जो denominator है वो क्या है positive है तो हम बोल सकते है कि minus 1 upon 2 जो rational number है वो किसमें convert हो गया हमारे standard form में convert हो गया I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आ गई होगी आगे की slide पे में एक दो example भी इसको इसके आप लोगों को समझाने वाला हो इसके साथ एक last छोटा सट चीज और है वो भी देख लो आप लो कि जैसे natural numbers के जो पूरा set होता था collection होता था आप लोगों को यह चीज ध्यान रखनी है I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आ गई होगी इस वाले note को और आने वाली slide पे हम लोग next वाले topics और कुछ examples solve करते हैं तो आप इसको note कर लीजिया किस तरीके से note करना है सबसे पहले fraction वाला part आप लोगों को note करना है पूरा fraction वाला part note करने के बाद में rest number वाला part note करना है rest number में examples वगेरा सारे note कर लेना है इसके बाद में आप लोगों को यह तीनो note note करने है note में यह note करने के बाद में इसके नीचे थोड़ी सी जगे छोड़ देना आप लोग जिससे कि इसको मैं explain करूंगा तो इसका जो भी content होगा वह आप यहां पे लिख लेना और इसके बाद में आप लोग standard form नोट कीजिए जिसका एक एक जामपल यह लिख सकते हो साथ में आने वाली स्लाइड पर कुछ एक जामपल करेंगे इसके तो वह भी नोट कर लेना तो इसे आप लूट कर लीजिए अब हम हमारा जो नोट नंबर थ्री था उसको एक बार समझ लेते हैं उसके बाद में कुछ क्यों संस करेंगे तो देखो मैंने क्या लिखा है कि terminating decimals and non-terminating but repeating decimals अब पहले तो यह क्या होते है इसको समझते फिर रहसना नंबर तो बाद में देखेंगे terminating का मतलब होता है कि आप लोगोंने किसी decimal किसी number को divide किया और divide करने के बाद में decimal के कुछ places के बाद में वो क्या होगा stop हो गया जैसे यहां क्या है point decimal है यहां decimal के बाद में 52 यहां जाके क्या हो गया यह रुक गया यानि terminate हो गया तो ऐसे decimals को क्या बोला जाता है terminating decimal बोला जाता है अब यहां देखो decimal में क्या हो रहा है 1.33333 बार बार repeat हो रहा है तो यहां क्या हो रहा है एक तो रुक नहीं रहा मतलब इसलिए कैसा है non terminating हैあ 7 में यह क्या हो रहा है रिपीट भी हो रहा है तो इसको लिखने का एक तरीका ओर होता है इसको लिखा जाता है वण पंप्वें 3 महतासानी से समझ सकते हैं कि इसको P by Q की form में convert कर दिया अब ये वाला जो पार्ट ना आप लोगों के 9th class में आता है यहां केवल मैंने लिखवा दिया है आप लोग इस note को ध्यान रखना और मैं इस example को बताता हूं यह actual में है क्या देखो अब लोग करके देखो चार में 3 से divide करके देखो 3 वन जा 3 मायनस करेंगे कितना आया 1 अब 1 में तो 3 से divide होता नहीं en तो हम क्या करेंगे? 0 note करेंगे 0 note करेंगे तो यहां क्या लगाएंगे? decimal फिर 10 में कितने time divide होगा? 3 टाइम फिर 9 आया फिर minus करेंगे 1 एक बार decimal लगा दिया अब एक 0 अपने मन से कभी भी लगाते रहो फिर आया 3 फिर 9 फिर minus फिर 1 फिर 3 आयेगा मतलब यह चलता ही रहेगा कभी रुके गाई नहीं यानि कि यह जो actual में number दियावा था वो कितना था 4 divided by 3 जो कि आप आसानी से समझ पा रहे होंगे कि यह किस फॉर्म में लिखावा है यानि कि 4 by 3 ही actual में क्या लिखावाता है ऐसे लिखावाता हम बोल सकते कि ऐसा कोई number होगा तो उसको पी बार क्यों कि फॉर्म में convert किया जा सकता है कि इसको इसमें convert कैसे करें तो अभी तो हम सोच पा रहे हैं इसलिए हमने कर लिया ठीक है तो ऐसे कोई भी examples अगर आप लोगों को दिखते हैं जो कि क्या हो रहे हैं जिसमें number repeat हो रहा है तो वो सारे के सारे numbers क्या होंगे rational numbers की form में यानि P by Q की form में convert किये जा सकते हैं I hope आप लोगों को यह topic समझ में आ गया होगा इसके बाद में हम पहले यह बेख लेते कि पोजिटिव rational numbers क्या होते हैं और negative rational numbers क्या होते हैं तो देखो पोजिटिव rational number कब होगा जैसे कि अभी हमने बेखा था कि P by Q number जो है यहां पर P और Q क्या होने चाहिए integer होने चाहिए और Q denominator 0 नहीं होना चाहिए अभी यह positive कब होगा पोजिटिव होने के लिए condition यह है कि या तो P और Q क्या हो जाए पोजिटिव हो जाय यह पी और क्यों के दोनों क्या हो जाया negative क्योंकि negative से negative कट जाएगा मतलब कटने का मतलब होता है कि पूरा इस negative को क्या मान सकते हो minus 1 यह negative यह यह minus 1 minus 1 से minus 1 divided हो गया तो अगर दोनों के sign same है यहनि कि P और Q अगर both have same sign both have same sign अगर दोनों के same sign है तो हम बोलेंगे कि जो rest of number होगा वो कैसा होगा positive होगा negative के लिए क्या condition है जिसे for example जिसे 5 by 2 है यह positive है minus 2 by minus 3 यह भी positive है क्यों कि minus से minus कर जाएगा final answer कितना हैगा 2 by 3 I hope आप लोगों को यह चीज़ समझ में आगे होगी अब आगे हम देखते है negative rational number क्या होता है तो negative rational number में क्या होगा जोसे एक negative है और एक positive है या एक positive है और एक negative है त्यान अखना positive में लिख रहा हूँ वहाँ पे जरूरी निये कि वहाँ पे plus 5 लिखावा है जोसे यहां दोनों में देखोगे 5 और 2 में कोई plus नहीं लगाया लेकिन जब जहां कुछ भी sign नहीं होता है वो किसका माना जाता है positive माना जाता है तो यह दोनों के दोनों क्या होँगे negative होँगे तो जब हम बोलेंगे P और Q बोथ है different sign अगर दोनों के sign क्या है different है तो हम बोलेंगे कि वो क्या होँगे negative rational numbers होँगे for example जैसे कि minus 5 by 2 हो गया या 3 by minus 4 हो गया etc यह क्या है हमारे negative rational number है तो कभी पूछा जाए कि कोई भी rational number positive कब होगा जब P और Q यानि numerator और denominator same sign के होँगे negative का होगा जब numerator और denominator different sign के होँगे I hope यह topic भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा अब हम दो questions करते हैं दो questions से पहले समझते हैं अभी तक हमने जो पढ़ा है वो फिर next slide पे हम लोग equivalent rational numbers को पढ़ेंगे तो देखो पहले यह वाला question करते हैं कि which of the following is true तुमारे को चार statement दिये हैं इन में से कौन सा सही है हमारे को पता करने है तो हम क्या करेंगे अभी तक जितना भी पढ़ा है उन सभी note वगेरा को हम यहां पे apply करने की कोशिस करेंगे अगर जहां वो apply हो जाता है वह अगला true हो जाएगा अगे तक चलते रहेंगे इधर भी minus one zero one two three whole number क्या होते है zero one two three अब यह क्या बोल रहा है कि every integer is whole number मतलब क्या सारे के सारे यह यहां आ रहे है क्या आप लोग आसानी से समझ पा रहे होंगे के वल इतने ही तो आ रहे है इधर यह थोड़ी ना रहे हैं तो हम बोलेंगे कि यह जो statement उसने बोला है वो बिल्कुल wrong statement है यह चीज़ समझ में आ गई होगी आपके फिर क्या बोला every rational number is an integer अभी यह last slide पे मैं already पढ़ा चुका हूँ कि जैसे कि एक rational number है जैसे मालो कि 5 by 10 इसको solve किया तो कितना आया 1 upon 2 क्योंकि यह भी 5 से 1 टाइम डिवाइड हो गया यह टू टाइम होगी यह rational number तो है लेकिन क्या यह integer है यह integer नहीं है लेकिन वो क्या बोल रहा है कि जितने भी rational number होते हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं integer होते हैं यह देखो एक एक्जामपल से हमने इसको क्या कर दिया गलत प्रूफ कर दिया मतलब यह क्या बता रहा है गलत बता रहा है तीसरा statement है every integer is a rational number हाँ हम बोल सकते हैं जितने भी integer है वो सारे के सारे रहे सारे होंगे कैसे तो सारे माइनस 3 माइनस 2 सारे के सारे rational number होंगे यह statement बिल्कुल true है फोर्थ भी देख लेते हैं कि every w मतलब whole number इजे natural number क्या सारे के सारे whole numbers natural number होते हैं तो यह भी हम देखते हैं यह natural number भी लिख देते हूंगे natural number क्या होते हैं 1, 2, 3, 4 यह natural numbers होते हैं अब उसने क्या बोला है सारे के सारे whole numbers natural number होते हैं तो क्या यह सारे के सारे यहां आ रहे हैं आप लोग अच्छे से समझ पा रहे होंगे कि 0 यहां natural numbers में नहीं आ रहा तो मतलब सारे के सारे whole numbers natural number भी नहीं होते हैं तो यह statement भी क्या है इसका false statement है तो हम बोलेंगे कि जो C होगा यह हमारा सबसे true statement होगा यानि कि यह हमारा answer हो जाएगा I hope आप लोगों को यह चीज़ समझ में आ गई होगी इसी के साथ हम लोग एक standard form के उपर भी question कर लेते हैं चोकि हमने last slide में भी पढ़ा था कि write the given rational number into standard form यह एक rational number given है इसको हमारे को standard form में convert करना है अब पहले तो ही समझते है standard form है क्या तो standard form का मतलब है कि जब इन दोनों में कोई भी common factor नहीं आए यानि कि दोनों किसी भी same number से divide ना हो और साथ में इसका denominator क्या हो positive हो तो सबसे पहला काम एक काम करते है हम लोग denominator को positive बना देते है तो denominator को positive कैसे बना है तो इसके लिए हम क्या करते है उपर भी minus 1 से multiply कर देते हैं नीचे भी minus 1 से multiply कर देते हैं minus 1 से multiply करने पे कोई फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि minus 1 से minus 1 फिर डिवाइड हो गया 0 हो गया है देनोमेटर को positive बना लिया लेकिन अभी standard form नहीं बनी तो अब देखो कि क्या कोई दोनों यह दोनों numerator देनोमेटर किसी single number से किसी एक number से divide हो रहे है नहीं हो रहे तो अगर आप सोच पारे होंगे तो देखो 12 से बहें देर्वाइड करेंगे पुल सकते हैं जो minus 2 by 3 अई है यही हमारी क्या होगी इस वाले question की standard form होगी आप लोगों को यह की समझ में आ गई होगी इसे भी आप नोट कर लीजे, अगले स्लाइड पर हम लोग equivalent rational numbers और इसके उपर कुछ questions करेंगे अब हम देखते हैं हमारा next topic जिसका नाम है equivalent rational numbers अभी equivalent rational numbers क्या होते हैं? इसको समझने से पहले एक example को समझते हैं, तो देखो हमारे पास दो आदमी है कोई भी दो जने हो सकते हैं और एक चपाती है कुछ भी हो सकता है, पीजा हो सकता है या फिर चपाती है, कोई भी चीज हो सकती है हमें क्या करना है? इन दोनों के अंदर बटवारा करना है दोनों को बाटना है कि दोनों को बराबर बराबर मिलना चाहिए तो इस बटवारा करने का मैंने तीन तरीके निकाले तीन तरीके क्या हो सकते हैं मैंने क्या किया इस चपापी के दो equal parts किये दो equal parts में से एक part इसको दे दिया और एक part इसको दे दिया यह fraction को लिखने का तरीका है या आप लोगों ने 5th, 6th, 7th किलास में पढ़ा होगा कि पिक्चर की फोर्म से फ्रेक्शन में कैसे कनवर्ट करते हैं ठीक है फिर मैंना मन किया नहीं नहीं इसको एक काम करते हैं दो टुकडे नहीं करते हैं चार टुकडे कर देते हैं इसके आठ में से चार पार्ट इसको दे देते हैं और आठ में से चार पार्ट इसको दे देते हैं मैंने तीन तरीके से बटवारा किया ठीक है अब लास्ट में में आप लोग अच्छे से ध्यान से देखोगे तो आप लोग यह चीज नोटिस करोगे कि मैं कैसे भी करू टुकडे ऐसा करके बटवारा करू ऐसा करके करू या ऐसा करके करू यहाँ आप चीज नोटिस करूगे कि तीनों बार में उसको आधी आधी चपाती तो मिली है अभी भी आधी चपाती मिली है अभी भी भी आधी चपाती है अभी भी आदी चपाती है, यानि कि मैं अगर उसको 1 upon 2 दू, या फिर 2 upon 4 दू, या फिर 4 upon 8 दू, क्या ये तीनों के तीनों बराबर नहीं है, तीनों आदे आदे ही तो है, यानि कि यहां जो ये तीनों मैंने लिखे हैं आप लोगों के लिए rational numbers ताइप फ्रेक्शन समझ सकत पॉजिटिव है इसलिए, ये एक्चल में है क्या, ये तीनों के तीनों क्यालात है है हमारे equivalent fractions या फिर rational numbers, I hope आप लोगों को इसका मतलब समझ में आ गया होगा, equivalent का मतलब होता है, जितने भी rational number होंगे, वह आपस में बराबर होंगे, ठीक है, अब ये चीज समझों कि भाई तो अगर इसके numerator को और denominator को हम सेम नंबर से multiply कर दें, तो देखो 1 को 2 से और 2 को 2 से multiply करिया तो क्या होगा, 2 by 4 बन गया, फिर इससे ये बनाए तो क्या से बनाए, कि फिर वो ही है, या हम इससे direct क्या बना सकते हैं, ये, इससे direct क्या से बनेगा, तो दोनों को क्या करो, numerator, denominator, द हो गया, यानि हमें ये चीज समझ में आती है, कि अगर किसी भी fraction या rational number के numerator और denominator को सेम नंबर से multiply करें, तो एक नया rational number या fraction मिलेगा, तो जो नया fraction या rational number मिलेगा, वो इसके क्या होगा, equivalency होगा, ये चीज आप लोगों के अच्छे से clear होगी, अब इसी को हमने एक standard form में लि क्यों integer होने चाहिए, और क्यों denominator यानि 0 नहीं होना चाहिए, अगर हम इसको किसी m number से, m कुछ भी हो सकता है, 1, 2, 3, 4, ठीक है, कुछ भी, लेकिन ध्यान रखना, m 0 नहीं होना चाहिए, क्योंकि 0 से multiply करोगे, तो वो सब को क्या कर देगा, 0 कर देगा, तो एक नया rational number मिलेग इसको multiply करने पर जो result आएगा हो, या किसी n number से हमने क्या कर दिया, multiply कर दिया, दोनों को, numerator को भी हो, denominator को, ठीक है, तो जो एक नया rational number मिलेगा, इनका जो result, वो इसके क्या होगा, equivalent होगा, यहाँ पर ध्यान रखना, m और n 0 नहीं होना, चाहिए, similarly, अगर हम यह क्या करें, numerator को भी 8 से, 4 से divide कर दो, और इसको भी 4 से divide कर दो, तो यह 1 आजाएगा, यह 2 आजाएगा, मतलब अगर हम numerator और denominator को, दोनों को, सेम नंबर से divide करें, और सेम नंबर क्या होना चाहिए, यानि 0 नहीं होना, चाहिए, तो जो नया, हमारे को क्या मिलेगा, रेस्नल नंबर मिलेग वो रेस्नल नंबर भी इसके क्या होगा, एकिवेलेंटी होगा, I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई हूँ कि, एक एक्जाम्पल से और अच्छे से इसको समझते हैं, तो देखो, यह हमारे को 5 बाई 10 एक रेस्नल नंबर दिया है, इस रेस्नल नंबर के equivalent हमारे को 3 find करने हैं, तो देखो, अगर मैं इसके numerator को, denominator को दोनों को 2 से multiply कर दू, सेम नंबर से कोई फरक पड़ेगा, नहीं पड़ेगा, क्यों, क्योंकि 2 से 2 वापस divide हो गया है, तो कितना वचा 5 अपों 10, लेकिन multiply करने पर 5 2 जा 10 हो गया, 10 2 जा 20 हो गया, जो एक नया रेस्ना नंब मिल गया, फिर हम दोनों को सेम 3 नंबर से भी multiply कर सकते हैं, तो कितना हो गया, 5 3 जा 15, 10 3 जा 30, हमने क्यों कि दोनों को सेम नंबर से divide भी कर सकते हैं, और हो रहा है तो, तो देखो, 5 जो 10 जो धी 5 जो नहीं हो गया, तो कितना होगा, यह one time divide हो गया, two time, तो एक नया और रेस तो तो यह मैं मुल्टिप्लाय दिवाइड घरके उप्टेंड के ऐनके पभर किया तो यह चाहण जाण चारों क्याल रहिस्था टों मरिक्या केंगे ? rational numbers कहलाएंगे I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आ गई होगी इसके बाद में हम यहाँ एक और example करते हैं तो देखो इसके equivalent हमारे को इन दोनों rational numbers के equivalent 3-3 equivalent rational numbers find करने तो सबसे पहला वाला pick करते हैं 12 by 15 तो एक तो क्या कर सकते हो दोनों को 2 से multiply कर दो तो क्या आएगा 24 divided by 30 फिर एक काम कर सकते हो दोनों को 3 से multiply कर दो तो क्या आजाएगा 36 divided by 45 और अगर किसी से divide हो रहा है तो divide भी कर सकते हो तो देखो मुझे दिख रहा है यह भी 3 से divide हो रहा है यह भी 3 से divide हो रहा है तो हमने 3 क्या किया है, equivalent rational numbers find कर लिए, I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी, एक ये वाला number भी हम देख लेते हैं, तो देखो, यहाँ पे सबसे पहले क्या होगा, minus 5 by 7 है, दोनों को पहले 2 से multiply कर लो, तो उपर हो गया minus 10, नीचे हो गया 14, फिर दोनों को क्या कर लो, 3 से multiply कर लो, ठीक है, तो यह क्या हो गया, minus 15 और minus, sorry 21, फिर चाहो तो अब देखो, यह दोनों किसी से divide नहीं हो रहे, तो हम divide नहीं कर सकते इसको, तो क्या कर सकते हो, किसी और से multiply कर लो, जैसे 5 से कर के देख लो, तो एक नया मिलेगा, minus 25 divided by 35, तो यह जो तीनों rational numbers हमें मिले है, यह तीनों के तीनों rational numbers क्या होंगे, इस वाले rational number के, equivalent rational numbers होंगे, I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी, यह भी आप लोग note कर लीजे, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा, तो वीडियो को like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ share कीजिए, अगर कोई problem है, कोई topic समझ में नहीं आया है, कोई example समझ में नहीं आया है, तो आप हमें comment करके बता सकते हैं, अगर अभी तक आप लोगों ने अबर चेनल को subscribe नहीं किया है, तो चेनल को subscribe कीजिए, और bell icon को दबा लीजिए, जिससे की आगे आने वाले हमारे जितने भी lectures होंगे, उसके notification आपको मिल जाएंगे, तब तक के लिए thank you,